Hello everyone, welcome back to my official YouTube channel Rozgar with Naveen. दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज़ है क्योंकि bandhan bank में आ चुकी है नई भर्ती। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे bandhan bank नई रिक्रूटमेंट 2024 के बारे में। तो फाइनली वैकेंसी आउट कर दी गई है bandhan bank की तरफ से, जिसकी कंप्लीट जानकारी हम आपको देंगे आज के इस वीडियो में। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको बता दें कि bandhan bank में जो वैकेंसी निकाली गई है ये ऑल ओवर इंडिया की जॉब है। तो इंडिया के किसी भी स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं फ्रेंड्स, तो आप सभी कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। इसके आवेदन सिर्फ आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं और अप्लाई करते समय आपको ध्यान देना है कि आपको एप्लीकेशन फीस जो है बिल्कुल भी नहीं जमा करानी है। एक रुपए तक का पेमेंट आपको नहीं करना है, बिल्कुल फ्री में आपको अप्लाई करना है। चाहे आप किसी भी कैटेगरी या किसी भी सिटी से अप्लाई कर रहे हैं, बिल्कुल फ्री में अप्लाई करना है। और दोस्तों यहां पर आपका डायरेक्ट सिलेक्शन होने वाला है, आपका कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला है, बिना एग्जाम के आपको बैंक में नौकरी मिलने वाली है। तो काफी बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, आज ही अप्लाई कीजिएगा। अगर आप अपनी जॉब पाना चाहते हैं, करियर बनाना चाहते हैं बैंक के अंदर, तो bandhan bank आप सभी के लिए काफी बेस्ट जॉब है। अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करने से पहले वीडियो को एंड तक देखिएगा, हम आपको इस वैकेंसी की कंप्लीट इंफॉर्मेशन देंगे। तो वीडियो बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और आगे बढ़े उससे पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दे। लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लाइक करके दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको रोजाना नई जॉब की जानकारी सबसे पहले मिल सके और घंटी का बेल आइकन जरूर दबाइएगा। सो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं bandhan bank recruitment 2024 के बारे में, जो कि ऑल इंडिया की जॉब है। मेल फीमेल सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। डायरेक्ट आपका सिलेक्शन है, बिना एग्जाम और बिना फीस के आपको यहां पर जॉब मिल रही है। वहीं सैलरी की बात की जाए तो पैंतीस हजार से पचहत्तर हजार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है, तो काफी अच्छी सैलरी है। चलिए बाकी सभी जानकारी के लिए सीधा आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं। फ्रेंड्स हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है Rozgar with Naveen dot com. यहाँ पर आपको सबसे पहले नई जॉब की जानकारी दी जाती है। आप चाहें तो इसे गूगल में भी टाइप करके सर्च कर सकते हैं। जैसे ही फ्रेंड्स आप इसे गूगल में सर्च करेंगे, आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो bandhan bank की वैकेंसी के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने का प्रोसेस भी हम आपको बताने वाले हैं, स्टेप बाय स्टेप आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं bandhan bank की भर्ती के बारे में। और हाँ दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपके लिए एक और नई वैकेंसी की अपडेट है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है। वीडियो में हम आपको दो बैंक की भर्ती की जानकारी देने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे bandhan bank की नई रिक्रूटमेंट के बारे में, फिर एक और नई बैंक की भर्ती के बारे में। तो bandhan bank से जो वैकेंसी आउट की गई है वो मल्टीपल जॉब्स है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन की वैकेंसी है, एनालिस्ट की है, असिस्टेंट मैनेजर की है, ब्रांच मैनेजर की है, बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर की है, क्लर्क की है, कलेक्शन ऑफिसर की है, सी आर एम की है और सी एस ई की है, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव है, और फाइनेंस एंड अकाउंटिंग की है, जनरल मैनेजर की है, मैनेजर की है, हेड ऑफ ऑपरेशन की है, मतलब काफ़ी सारी वैकेंसीज है जो बैंक के अंदर जॉब होनी चाहिए वो सभी जॉब आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीपल जॉब्स यहाँ पर रिलीज की गई है, जिसका अप्लाई करने का प्रोसेस सिर्फ ऑनलाइन है। और इस जॉब के लिए फ्रेशर कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स भी। और ऑल इंडिया की जॉब है, मेल फीमेल सभी के लिए। सिलेक्शन का प्रोसेस जो रहेगा फ्रेंड्स केवल इंटरव्यू के थ्रू रहेगा, आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया की है। एज लिमिट जो है 18 से 40 साल है। और यहाँ पर एप्लीकेशन फीस की बात की जाए तो जनरल ओबीसी एससी एसटी सभी के लिए बिल्कुल फ्री है। तो मैंने आपको पहले ही बताया बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। और क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वालिफिकेशन में टेंथ क्लास पास से लेकर के ट्वेल्थ पास और बैचलर डिग्री पास, या फिर अगर आप पीजी या इंजीनियरिंग या आईटीआई पास है तो आप सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आप सभी के लिए मल्टीपल जॉब्स यहाँ पर निकाली गई है। अलग अलग डिपार्टमेंट से अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पर वैकेंसी आउट की गई है, जिसके लिए टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट और डिग्री पीजी और इंजीनियरिंग पास कैंडिडेट सभी अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको बता दें कि Bandhan Bank की इस वैकेंसी के लिए अप्लाई आपको कैसे करना है, तो नीचे आपको आना होगा, यहां पर आपको लिंक मिलेगा, ये रहा लिंक। यहां पर आपको फर्स्ट लिंक पर क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड्स आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से नया ऑप्शन आएगा। तो thanks for your interest in career opportunity at Bandhan Bank, ठीक है। यहाँ पर आपको ये पढ़ लेना है और यहाँ पर प्रोसीड पर आपको क्लिक करना होगा सिंपली, ठीक है। तो यहाँ पर आप करियर पोर्टल पर आ जाओगे Bandhan Bank के। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोफेशनलिज्म के बारे में बता रखा है, अफेक्टिव टीम वर्क के बारे में बता रखा है, रेस्पेक्ट ऑल के बारे में बता रखा है। तो ये सबको आप पढ़ लीजिएगा और यहाँ पर ज्वाइन अस now पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक नया पेज आएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप जिस प्रेफर डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो सेलेक्ट करना होगा आपको। यहाँ पर आप जैसे सेलेक्ट करेंगे ब्रांच बैंकिंग के लिए और लोकेशन आप मैनुअली डालना चाहे तो डाल दीजिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडिया, ठीक है। मान लीजिए आप इंडिया यहाँ पर सर्च करते हैं, ठीक है, तो इंडिया में जो भी वैकेंसीज होगी वो आपके सामने आ जाएगी। और उसके बाद में आपका नाम, ठीक है, आपका नाम देना है आपको, आपका पूरा नाम टाइप करिएगा, आपका जेंडर क्या है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, और ठीक है, और करंट पिन कोड जहाँ पर आप रह रहे हैं वहाँ पर वर्तमान में पिन कोड क्या है, आप जहाँ पर रह रहे हैं उसका स्टेट क्या है, सिटी क्या है, आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, जो भी आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो आपको मेंशन करनी है। और ईयर ऑफ पासिंग क्या है आपका, जब भी आपने पास किया है उसको। और अगर आप फ्रेशर हैं तो फ्रेशर पे सेलेक्ट करना है, एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो फ्रेशर है तो यहाँ पर सेलेक्ट करके आप कंटिन्यू कर दीजिएगा। और कंटिन्यू करने के बाद में आपको अच्छे से रिव्यू करना है और फॉर्म को सबमिट करना है। बस सिंपली आपको इस प्रकार अप्लाई करना होगा Bandhan Bank की इस वैकेंसी के लिए। तो आवेदन अभी भी आपसे मांगे जा रहे हैं ऑनलाइन, आपको अप्लाई करना है और आप अप्लाई करने के बाद में लॉगिन करके आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। लॉगिन करके भी आप चेकआउट कर पाएंगे, ठीक है। आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक और नई बैंक की भर्ती के बारे में जो कि है एचडीएफसी बैंक की नई भर्ती। दोस्तों एचडीएफसी बैंक की तरफ से भी आ चुकी है इस साल 2024 की नई भर्ती, जिसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हम आपको दे रहे हैं आज के इस वीडियो में। अगर आप एचडीएफसी बैंक में भी नौकरी पाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सारी जॉब्स हैं। यहाँ पर जो जॉब है मल्टीपल है, अलग अलग डिपार्टमेंट से, जो कि असिस्टेंट मैनेजर की है, ब्रांच मैनेजर की है, बिजनेस डेवलप मैनेजर की है, क्लर्क की है, कलेक्शन ऑफिसर की है, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की है, helper, driver, PO, clerk, PO, PO की वैकेंसी है, इंजीनियर्स की है, 12,500 प्लस वैकेंसी है। सेल्स में भी है, सेल्स ऑफिसर की भी वैकेंसी है, मार्केटिंग की भी है। और ये जो जॉब है फ्रेंड्स ऑल ओवर इंडिया की जॉब है। तो आप इंडिया के किसी भी स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आप सभी कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। ये जो जॉब है फुल टाइम जॉब है, परमानेंट जॉब है, फ्रेशर और एक्सपीरियंस सभी के लिए जॉब है। अप्लाई सिर्फ आपको ऑनलाइन करना होगा फ्रेंड्स, और सिलेक्शन का प्रोसेस जो रहेगा केवल इंटरव्यू के थ्रू रहेगा। यहाँ पर भी आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी और आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। सैलरी HDFC bank के रूल्स के मुताबिक मिल रही है। Job location all over India की है। एज लिमिट जो है 18 से 45 साल है। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है। क्वालिफिकेशन में टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएट पास कैंडिडेट सभी अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, 30 जनवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फर्स्ट लिंक मिलेगा अप्लाई करने के लिए, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। दोस्तों ये 30 जनवरी अभी आपको बताया जा रहा है, बाद में इसे अपडेट भी किया जाएगा क्योंकि यहाँ पर हर वक्त जो है नई वैकेंसी को अपडेट किया जा सकता है। ठीक है, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, मान लीजिए अगर आप फरवरी में भी ये वीडियो देख रहे हैं तो फरवरी में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई सेम ही रहेगा प्रोसेस अप्लाई करने का। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, आप देखेंगे कुछ सेकंड के अंदर आपके सामने काफ़ी सारी वैकेंसीज आ जाएगी जिनके लिए आप वन बाय वन करके अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो वैकेंसीज हैं आपके सामने सेल्स और सेल्स ऑफिसर की है, और अगर आप चाहें डायरेक्टली अप्लाई करना, ठीक है, तो वो भी आपको प्रोसेस बताने वाले हैं। तो यहाँ पर सेल्स और सेल्स ऑफिसर के लिए परमानेंट जो जॉब है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर निकाली गई है। तो यहाँ पर आप फॉर एग्जांपल किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो क्लिक कर दीजिएगा, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अप्लाई करने के लिए अप्लाई फॉर this job पर क्लिक कर दीजिएगा। ये लॉगिन फॉर्म है और अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं रजिस्ट्रेशन तो साइन अप पर क्लिक कीजिएगा। आईडी पासवर्ड डालना है, साइन अप करना है, फिर आपको साइन इन करके अप्लाई करना होगा। वहीं दोस्तों सेकंड ऑप्शन आपको बता देते हैं ताकि आप उससे भी अप्लाई कर सकें। यहाँ पर सेकंड लिंक है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है और आप देखेंगे कि आपके सामने आ जाएगा ऑनलाइन फॉर्म। ठीक है, आपका टाइटल, आपका first name, last name, email ID, mobile number, date of birth, current city क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, फ्रेशर है तो फ्रेशर, और उसके बाद हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, रोल क्या है आपका, कैप्चा को आप टाइप करना है और सबमिट करना है। सिंपली आपको इस प्रकार अप्लाई करना है। तो आप जो है HDFC bank की इस वैकेंसी के लिए दो प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट और अलग-अलग पोस्ट के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आप मल्टीपल जॉब्स के लिए अप्लाई कर पाएंगे। आप सिर्फ एक बार एक फॉर्म भर के सबमिट कर दीजिए, आपको आगे से यहाँ पर कॉल आ जाएगी। ठीक है, कि आपका यहाँ पर सिलेक्शन होता है इस पोस्ट के लिए, आप इंटरव्यू के लिए यहाँ पर शॉर्टलिस्ट है तो आप इंटरव्यू के लिए वहाँ पर जा सकते हैं। तो इस प्रकार आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट कीजिएगा।